नमस्कार दोस्तों, all tet taiyari channel में आप सभी साथियों का फिर से एक बार स्वागत है। साथियों, मैंने कल आप सभी को बताया था कि बैठक हुई थी, आप लोग कह रहे थे कि बैठक नहीं हुई थी। कल रात को इस बात की पुष्टि रजनीश जी भी कर दिए कि बैठक हुई थी। पति पत्नी शिक्षक तो एक ही या आसपास के स्कूल में दोनों का हो सकेगा पदस्थापन। ट्रांसफर और पोस्टिंग में असाध्य रोग से पीड़ित शिक्षकों को भी मिलेगी राहत। शिक्षा विभाग की कमेटी ने स्थानांतरण के लिए तय की नीति। सभी कोटि के शिक्षकों के लिए समेकित नीति का होगा प्रविधान। ये तो मैंने आप सभी को बताया था। प्रदेश के सरकारी विद्यालयों के शिक्षकों के स्थानांतरण पदस्थापन की समेकित नीति होगी। इसके लिए शिक्षा विभाग की कमेटी ने गुरुवार को बैठक में कई महत्वपूर्ण प्रस्ताव जो है वो तैयार किए। प्रस्तावित नीति में कमेटी ने मानवीय पहलुओं पर गौर करते हुए असाध्य रोग से पीड़ित शिक्षकों या अगर शिक्षक के आश्रित असाध्य रोग से पीड़ित हों तो उन्हें राहत देने पर गौर किया है। ऐसे शिक्षक की उनकी सुविधा के हिसाब से पदस्थापना होगी। पति पत्नी दोनों शिक्षक हैं और दोनों का पदस्थापन एक विद्यालय में संभव नहीं है तो अगल बगल के विद्यालय में किया जाएगा। कमेटी की पहली बैठक में स्थानांतरण पदस्थापन की नीतियों पर गौर किया गया। शिक्षकों के स्थानांतरण पदस्थापन की प्रस्तावित नीति तय करने के साथ ही कमेटी को बिहार शिक्षा सेवा प्रशासन उपसंवर्ग के कैडर का पुनर्गठन, अनुकंपा के आधार पर नियुक्ति एवं सरकारी स्कूलों की अवकाश तालिका के निर्धारण की नीति भी तय करनी है। बता दें कि यह कमेटी शिक्षा विभाग के सचिव की अध्यक्षता में बनी है। इसके सदस्यों में बिहार शिक्षा परियोजना परिषद के राज्य परियोजना निदेशक, प्राथमिक शिक्षा निदेशक, माध्यमिक शिक्षा निदेशक शामिल हैं। पहले से तय सभी बिंदुओं पर कमेटी जल्द ही शिक्षा विभाग को रिपोर्ट सौंप देगी। संकेत मिले हैं कि कमेटी सभी कोटि के शिक्षकों के स्थानांतरण पदस्थापन की नीतियों पर गौर करते हुए एक समेकित नीति तय करेगी। वर्तमान में तीन कोटि के शिक्षक हैं, लेकिन सक्षमता परीक्षा पास शिक्षकों की पोस्टिंग के बाद चार कोटि के शिक्षक हो जाएंगे। पहली कोटि में पुराने वेतनमान वाले सहायक शिक्षक हैं। इनमें प्रारंभिक विद्यालयों के सहायक शिक्षकों का जिला संवर्ग है एवं माध्यमिक विद्यालयों के सहायक शिक्षकों का प्रमंडलीय संवर्ग है। जिला संवर्ग के सहायक शिक्षकों के पदस्थापन वाले जिले के अंदर तथा माध्यमिक विद्यालयों के शिक्षकों के पदस्थापन वाले प्रमंडल के जिलों में स्थानांतरण की प्राविधान है। जिला एवं प्रमंडल से बाहर स्थानांतरण लेने की स्थिति में उन्हें वरीयता खोनी पड़ती है। दूसरी कोटि नियोजित शिक्षकों की है। नियोजित शिक्षकों के लिए अपने नियोजन इकाई के अंदर ही स्थानांतरित का प्राविधान है। हालांकि महिला एवं दिव्यांग नियोजित शिक्षकों के अंतर जिला व नियोजन इकाई के बाहर स्थानांतरण का प्रावधान भी किया गया है, लेकिन उसका कार्यान्वयन नहीं हुआ है। तीसरी कोटि में बिहार लोक सेवा आयोग से नियुक्त विद्यालय अध्यापक हैं जो दो वर्षों की परीक्षामान अवधि में हैं और सक्षमता परीक्षा पास कर चुके शिक्षक चौथी कोटि के हैं, जो कि पदस्थापित किए जाने वाली तिथि से विशिष्ट शिक्षक बन जाएंगे। तो कल जो बैठक हुई उसमें महत्वपूर्ण बात मैंने आप सभी को कल ही बता दिया था और आज फिर से बैठक होने वाली है, उसमें क्या सब फैसला लिया जा सकता है उसके ऊपर भी हम लोग थोड़ा सा देखते हैं। कल जो शिक्षा विभाग में बैठक हुई उस पर उसमें जो है वो ट्रांसफर और पोस्टिंग के ड्राफ्ट पर ही चर्चा हो, लेकिन तीन बजे से होने वाली बैठक टल कर तीन घंटे बाद हुई। आज फिर से कमेटी करेगा बैठक, यानी कि कल की बैठक तीन बजे थी तो उस छः बजे में बैठक जो है वो किया गया और उस पर प्रमुख बिंदु जो था वो मैंने आप सभी को बता दिया। आज फिर से कमेटी करेगा बैठक, लिए जा सकते हैं महत्वपूर्ण फैसले। मानसून सत्र यानी 22 जुलाई से पहले सौंप सकती है अपना रिपोर्ट। तो मैं तो यही कहूंगा कि बिहार के तमाम शिक्षकों के लिए इस रिपोर्ट में फ़ायदा हो, चाहे वो नियोजित शिक्षक हों, चाहे वो विशिष्ट शिक्षक हों, चाहे पुराने वाले शिक्षक हों, चाहे bpsc से जितने भी बहाल हुए हैं हमारे भाई बहन शिक्षक वो हो, सभी को ट्रांसफ़र चाहिए। ट्रांसफ़र सिर्फ पति पत्नी को नहीं, पत्नी को नहीं, पति को नहीं, सभी को चाहिए, क्योंकि सभी के घर में जो है किसी न किसी प्रकार की परेशानी है। सभी शिक्षक दूर दराज चले गए हैं, बल्कि उनके घर के पास में ही सीट खाली था, लेकिन आ, हमारे अपर मुख्य सचिव के के पाठक जी जो पोस्टिंग किए रैंडमाइजेशन तरीके से, उसमें सभी 40 किलो, 50 किलो, 100 किलो, 200 किलोमीटर जो है वो चले गए हैं। तो इसको शिक्षा विभाग यदि ठीक कर देती है तो स्वाभाविक है गुणवत्तापूर्ण शिक्षा में जो है कहीं से भी कमी नहीं रहेगी। शिक्षक मन लगा के बच्चों को पढ़ाएंगे, क्योंकि स्वाभाविक है वो जो विद्यालय जाते हैं और इतनी दूरी तय करके जाते हैं तो उसमें थक जाते हैं। इसमें कहीं से कोई दोहराए वाली बात नहीं है और इस बात को सभी पदाधिकारी भी जानते हैं, मंत्री जी भी जानते हैं, शिक्षा विभाग भी जानती है। तो इसको लेकर के जो बैठक लगातार किया जा रहा है, आज शाम को कुछ महत्वपूर्ण जरूर आएगा हम सभी के बीच। मैं आप सभी को सबसे पहले देने की पूरी कोशिश करूंगा। बस यही निवेदन होगा, बार बार यही निवेदन करता हूं कि चैनल को सब्सक्राइब करके एकजुटता का परिचय जरूर दीजिएगा, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। अभी के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। सर धन्यवाद साथियों।